गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट, कई बार सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित आयात की जो वस्तुएँ हैं या फिर सिंधु घाटी सभ्यता की जो निर्धारण तिथि है, इनके बारे में पूछ लेते हैं। तो हमने यहाँ पर इन्हीं सब इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करा है। तो ये जो टॉपिक है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता में आयात की वस्तुएँ एवं सिंधु घाटी सभ्यता का काल निर्धारण, इनमें से एक क्वेश्चन आपको, एक या दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में पक्के पूछे जाएँगे। तो आपको आपको इस वीडियो को अच्छे से देखना है। और मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे YouTube channel india olddays को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित या फिर इतिहास से संबंधित और भी नई नई जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए देखते हैं हम सिंधु घाटी सभ्यता से आयात होने वाली वस्तुएँ कौन-कौन सी थी। तो देखिएगा, जैसे वस्तुएँ तो क्या थी और वहाँ के स्थल या प्रदेश क्या है। तो देखिएगा टिन, जो टिन है ये अफगानिस्तान और ईरान से आयात किया जाता था। चांदी ये अफगानिस्तान और ईरान से, और सीसा अफगानिस्तान, राजस्थान एवं ईरान से आयात किया जाता था। सेलखड़ी, जो सबसे ज़्यादा मोहरें मिली हैं कौन सी है वो सेलखड़ी से बनी हुई, वो गुजरात, राजस्थान एवं बलूचिस्तान से आयात किया जाता था। और सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं वो सोना कहाँ से ज़्यादा आयात करते थे, वो था ईरान, तांबा बलूचिस्तान एवं राजस्थान के खेतड़ी से। लाजवर्द मणि ये मेसोपोटामिया से आयात किया जाता था। तो ये आपको ध्यान में रखना है, कई बार इसमें से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। इसी प्रकार सिंधु घाटी सभ्यता की निर्धारण तिथि, ठीक है ना, तो कौन से इतिहासकार ने कौन सी तिथि बताई है, तो ये तो आप सबको पता है कि भाई जो सिंधु घाटी सभ्यता का काल है वो हम अंदाज के तौर पर ही बता पाते हैं, ये कोई फिक्स इनका इसका काल नहीं है। बस इतना ज़रूर हम बता पाते हैं कि भाई ये आधे ऐतिहासिक काल का एक पार्ट है। आधे ऐतिहासिक काल कौन सा काल था, जिसमें पुरातात्विक और साहित्यिक अर्थात लिखित साक्ष्य मिले हैं, लेकिन लिखित साक्ष्य वो पढ़े नहीं गए थे, इसलिए ये आधे ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। इसके बाद वैदिक काल हुआ था। तो हम इतना ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई जैसे कि 2500 ईसा पूर्व से लेके 1500 ईसा पूर्व या फिर 2000 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व में सिंधु घाटी सभ्यता का प्रारंभ हुआ होगा। तो देखिएगा कई बार इसमें से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इतिहासकार और निर्धारण तिथि, जैसे जॉन मार्शल हैं वो बोलते हैं कि भाई 3200 ईसा पूर्व से 2750 ईसा पूर्व सिंधु घाटी सभ्यता का समय था। इसी प्रकार माधव स्वरूप वत्स 3500 ईसा पूर्व से 2700 ईसा पूर्व, अर्नेस्ट मई के 2800 ईसा पूर्व से 2500 ईसा पूर्व, सीजे गैंड ये हैं तेईस सौ पचास ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। मार्टिमर व्हीलर ये बताते हैं पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व। और फेयर सर्विस, ये फेयर सर्विस ये बताते हैं दो हज़ार ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व। तो ये जो इतिहासकार हैं जो ज़्यादा ही मतलब ये इतिहास में प्रसिद्ध या फेमस हैं, इन इन्होंने जो भी सिंधु घाटी सभ्यता का काल बताया उनके बारे में हमने आपको बताया, इसको भी आप ध्यान से देखिएगा। तो देखिए सैंधव सभ्यता में आयात की वस्तुएं क्या थी? टिन। टिन नामक धातु का आयात ईरान, मध्य एशिया, अफगानिस्तान से किया जाता था। स्वर्ण अर्थात सोना, तो सोने का आयात अफगानिस्तान, दक्षिणी भारत, दक्षिणी भारत में कहाँ से? कर्नाटक से आयात किया जाता था। फिरोजा भी कोई धातु थी, इसका आयात ईरान से होता था। नील रत्न, नील रत्न का आयात अफगानिस्तान से होता था। चांदी का आयात ईरान और अफगानिस्तान से होता था। लाजवर्त मणि का आयात मेसोपोटामिया से होता था। सीसा का आयात ईरान, दक्षिण भारत और अफगानिस्तान से होता था। इसी प्रकार शंख एवं कौड़ियों का आयात दक्षिणी भारत से किया जाता था। तो देखिएगा, ये आपको याद करने अच्छे से कि कौन सी वस्तु का आयात सिंधु घाटी सभ्यता में कहाँ से किया जाता था। इसी प्रकार सैंधव सभ्यता का काल निर्धारण देखते हैं। सर जॉन मार्शल के अनुसार सिंधु सभ्यता का काल 3250 ईसा पूर्व से 2750 ईसा पूर्व था। अर्नेस्ट मैके ने सिंधु सभ्यता का काल 2800 ईसा पूर्व से 2500 ईसा पूर्व माना है। माधव स्वरूप वत्स ने इस सभ्यता का काल 3500 ईसा पूर्व से 2700 ईसा पूर्व माना है। सीजे गैड के अनुसार सिंधु सभ्यता का काल 2350 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व माना है। मार्टिमर व्हीलर ने इस सभ्यता का काल निर्धारण 2500 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व माना है। फेयर सर्विस के अनुसार सिंधु सभ्यता का काल 2000 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व माना गया है। इसी प्रकार रेडियो कार्बन, जिसे सी फोर्टीन पद्धति के नाम से भी जाना जाता है, इसके अनुसार सिंधु सभ्यता का काल 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व माना गया है। तो सर्वमान्य तिथि है वह रेडियो कार्बन पद्धति के अनुसार है और ये काल जो है वह है 2500 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व माना गया है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि रेडियो कार्बन सी फोर्टीन पद्धति के अनुसार सैंधव सभ्यता का काल निर्धारण क्या है, वो है 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। और N C आरटी के अनुसार सिंधु सभ्यता का काल है वह 2600 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व माना गया है। तो देखिएगा एनसीईआरटी, रेडियो कार्बन और एक आपके हैं ये इधर देखिएगा Mortimer Wheeler, Madhav Swarup Vats, John Marshall, इन ये सारे के सारे इम्पोर्टेंट हैं। इनमें सबसे ज़्यादा सर्वमान्य तिथि वह रेडियो कार्बन पद्धति की है, जिसके अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का काल है वह 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व माना गया है। कई बार एनसीईआरटी वाला भी पूछ लेते हैं, तो एनसीईआरटी के अनुसार सिंधु सभ्यता का काल 2600 से 1800 ईसा पूर्व माना गया है। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने सैंधव सभ्यता में जो आयात की जाती थी उन वस्तुओं के बारे में पढ़ा, सैंधव सभ्यता का काल निर्धारण पढ़ा और पहले वाले वीडियोज में भी हमने सिंधु सभ्यता के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ा है, नगरों के बारे में, स्थल के बारे में, सैंधव सभ्यता का पतन क्यों हुआ, इन सब के बारे में हमने अच्छे से पढ़ा है। और, और भी आगे भी हम आपको ऐसे ही जानकारी प्रदान करते रहेंगे। तो आप हमारे YouTube channel India old days से जुड़े रहें। धन्यवाद।